नमस्कार जैमतादी सबको स्वागत है आपका हमारे चैनल एस्ट्रो बानी में कैसे हैं आप सब मैं उमीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस भी वीडियोस में दिये गए उपाई भी पसंदारे होंगे और उमीद करती हूँ आपको इनसे लाब भी पहुच रहा होगा जो आज की मेरी वीडियो का टाइटल है वो है कि घर की इस जगा पर छिड के हल्दी का पानी तो लक्षमी मा बरसाएगी दोनों हाथों से धन आपके परिवार की उपर आपकी राशी में मा लक्षमी का आगमन हो जाएगा हर कोई चीज को अगर हम पॉजिटिव माइंड से और पॉजिटिव तरीके से करेंगे तो उसका असर आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा कोई भी उपाय आपको बताया गया हो अगर कोई भी डाउट में रखकर आपको उपाय करते हैं तो उसके चांस कम हो जाते हैं पूरे होने के यही अगर छोटे से छोटा उपाएबिया बहुत विश्वास के साथ करते हैं तो उसके बढ़ने के चांस भी 100% हो जाते हैं जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप सुभा उठते ही अपने में गेट के दोनों तरफ में पानी डालते हैं तो धन लक्षमी का आगमन होता है इसके साथ साथ नेगेटिविटी दूर होती है पॉजिटिविटी का प्रवेश होता है कोई नजर लगी होतो वो दूर होती है और बरकत बढ़ती है घर में सिर्फ एक पानी आप सोचें सिर्फ एक जल इतने सारे काम कर देता है और वो भी सुभा के वक्त एक शांत मन से और एक विश्वास के मन से कि ये चीज होगी हमारे साथ हमारे घर में पॉजिटिविटी आएगी हमारे घर से नेगेटिविटी जाएगी धन बरकत होगी इस विश्वास के साथ अगर आप सुबह उठते मेन गैट के दोनों तरफ पानी डाल देते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि बरकत ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता कि नेगेटिविटी ना जाए एक विश्वास के साथ काम कीचे तो जरूर सारे काम होते हैं उसी तरीके से हर चीज के साथ थोड़ी थोड़ी चीज़े जूड़ी होती है हर एक चीज का उपाई है नीम्बू का हो नमक का हो तोटके हो या जो मरजी चीज़े हो हर एक के अंदर अपनी शक्ती होती है एक जल को भी जब हम पूजा पाठ में रखते हैं तो वो अमरित का रूप ले लेता है उसी तरीके से नीमू का कई टोटकों में यूज होता है कई तरीक क्योंकि उनके अंदर भी एक शक्ती पाई जाती है उसका सही उपयोग कौन से दिन कौन से समय कहां पर करना है उस तरीके से अगर हम करते हैं तो उसकी शक्ती उसकी वाइबरेशन हमारे परिवार में देखने को मिल जाती है इसी तरीके से आपको बता रही हूँ आज कि घर की इस जगा पर हल्दी का पानी अगर आप छिड़कते हैं तो आपको क्या benefit मिलता है किस दिन छिड़कना है कहां पर छिड़कना है और कैसे छिड़कना है कि समय छिड़कना है इस तरीके से अगर आप करेंगे तो उसका benefit आपको मिलेगा इसके साथ साथ मन में विश्वास रखना है कि हाँ हम ये कर रहे हैं, हमें benefit मिलेगा ही मिलेगा, एक बार में नहीं तो दूसरी बार में लेकिन मिलेगा आपको benefit, इस विश्वास के साथ उपाई करना है, कोई भी उपाई करे इसी विश्वास के साथ करना है, अब आपको बता हो जाएगा इसके साथ साथ मा लक्षमी का आगमन होगा आपके घर आपके परिवार पे आपके ओपर मा लक्षमी का आशिरवाद होगा इसके साथ साथ गुरू ग्रह आपका बहुत मजबूत होगा अगर आपका गुरू ग्रह मजबूत है मतलब आपका कारोबर बिल्कुल और आपका व्यक्तित्व हमेशा के लिए प्रभाव शाली ही बना रहेगा कभी भी किसी के भी आगे आपको जुकने की जुरुत नहीं पड़ेगी इसके साथ साथ negative energy आपकी घर से बाहर चली जाएगी अगर डर्व लगता है घर में किसी को या किसी बच्चे को तो वो दूर ह होगी और धर में बरकत और खुशियों के मौके आएंगे आप बताती हूं कि ये जो हल्दी का पानी है किस दिन इसका छड़काव करना है इसका छड़काव आपने गुरु वार के दिन यानि के ठर्सडे के दिन करना है छड़काव के भी दो तरीके हैं या तो आप सुबह उठकर में गेट में जब आप पानी डालते हैं उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दे और में गेट के दोनों तरफ इसका अपने पानी देना है हल्दी का पानी इसके साथ साथ जब आप पूरे घर में पहुचा लगाते हैं तो चुटकी बर हल्दी अगर आप अपने पहुच साथ साथ डर जादू टोना कोई नजर लगी है वो भी हट जाएगी इसके साथ सा लक्षमी मा का आशिरवाद आपको मिलता है धन का आगमन होता है आपके जीवन में तरक्की आना शुरू हो जाती है तो हर गुरुवार की गुरुवार आपने ये दो चीजे करनी है बाहर में गेट पे हल्दी वाला पानी धोड़ा थोड़ा आपने डालना है दोनों साइट पे इसके साथ साथ पूरे घर में हल्दी के पानी का पौचा लगाना है हल्की सी हल्दी डाल सकते हैं और आप देखे में खुशाली का मौल बड़ा रहना जीवन में तरक्की होना इसके साथ साथ कोई भी बुरी नजर लगी हो तो वो अपने आप ही आप से दूर चली जाएगी इसके साथ साथ घर में कोई भी जन अगर बहुत देर तक बिमार है तो वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगा तो व उपाई जरूर करें तो यही उपाई है जो आपने करना है जिससे आपकी जीवन में सफलता मिलेगी और आपको हर तरहां की खुशिया प्राप्त होने लग जाएगे तो इसी के साथ अपनी वीडियो को समाप्त करती हूँ उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शुक्रिया